हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Gayatri passion hindi में, जिसमें मैं आपके लिए लेकर आई हूँ kadai paneer की recipe. इसके लिए सबसे पहले हम मसाले तैयार कर लेंगे। ये मैजिकल मसाला है जो कि पनीर के टेस्ट को एनहेंस करता है। तो Video को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पर मैंने लिया है टू टीस्पून साबुत धनिया, काली मिर्च, वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून लौंग, दो लाल मिर्च, दो इलायची और चार से पाँच लौंग। सबको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए भुन गया है हमारा मसाला। इसको ठंडा होने के लिए मैंने निकाल लिया है एक बाउल में और गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देखिए सबसे पहले मैंने टू मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप कर लिया है। उसको सबसे पहले ऐसे ही भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। प्याज के साथ में मैं ऐड कर रही हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इसमें मैं ऐड करूँगी हल्का सा नमक। इसको स्पैचुला की हेल्प से इस तरीके से मिक्स कर दें और साथ ही साथ मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक और लहसुन। इसी के साथ में ये भी पक जाएंगे और 10 से 12 काजू। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। इसको ठंडा होने के लिए हम प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद इस चीज़ को ग्राइंड करेंगे। जो हमने मसाले भून के रखे थे वो बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। उसको मैं मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर चुकी हूँ। और यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, वन टीस्पून के लगभग हल्का लिया है, ज़्यादा नहीं यूज़ किया है मैंने ऑयल का। और साथ इसमें मैंने डाला है प्याज स्लाइस किया हुआ और स्लाइस किया हुआ शिमला मिर्च। इसमें अच्छे से भून लेंगे और इसमें मैं ऐड करूँगी ज़ीरा। ये देखिए ज़ीरा को एक मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए, और मैं इसमें भुना हुआ मसाला जो है ग्राइंड कर लिया था उसको डाल देंगे। यही मसाले से हमारी kadai paneer इतनी tasty लगेगी, रेस्टोरेंट की भी kadai paneer आप खाना भूल जाएंगे। ये देखिए, और बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ प्योरी जो हमने रेडी की थी। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस recipe में ना तो मैंने क्रीम डाला है ना मलाई डाला है। सिंपल चीज़ें हैं जो आपके किचन में अवेलेबल होती हैं, उससे आप बना सकते हैं। जार में मैंने हल्का सा पानी डाल के इसमें डाल दिया ग्रेवी में। ये देखिए मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च डाला है। और ये देखिए इसको ढककर चार से पाँच मिनट के लिए पका देंगे। ये देखिए हमारे चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें कस्तूरी मेथी ऐड करूँगी और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दीजिए, मिक्स कर देंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्राई किया हुआ पनीर।
और इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च भी डाली है, थोड़ी चटपटी होनी चाहिए। और इसको गरम मसाला डाल के हाफ़ टी स्पून इसको ढक देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए। ये देखिए हमारी kadai paneer लगभग तैयार है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी लग रहा है बिना क्रीम डाले। और ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। और इसमें ऊपर से डालेंगे हरा धनिया, मिक्स करेंगे अच्छे से। चलिए सर्व करने के लिए रेडी है हमारा स्पेशल kadai paneer, घर का बना हुआ tasty लाजवाब। और ये देखिए मैं इसको सर्व कर रही हूँ प्लेट में। सच में फ्रेंड, इसको आप बनाएंगे घर में तो इसके मुंह में घुल जाने वाली पनीर है। आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार आपको पसंद आएगी खाने में, इसको आप बार-बार बनाना चाहेंगे। ये देखिए अपने फैमिली मेम्बर में बच्चों को, बड़ों को, सबको बना के खिलाइए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए। और मैं आपको इसी तरह की नई-नई recipe लेकर आती रहूँगी आपके लिए। और आप सभी घर का बना हुआ खाना खाएं, सेहतमंद रहें, बाहर की चीज़ें ज़्यादा मत खाएं। तो thank you for watching this video. मिलती हूँ नए recipe के साथ में, नई एनर्जी के साथ में। तब तक के लिए आप सभी को गुड नाइट, बाय बाय, नमस्कार।